नमस्ते दोस्तों, मैं सुरेश स्वदेशी आज का वीडियो लेकर आया हूँ Brahmaputra river basin के ऊपर। ब्रह्मपुत्र नदी जो कि भारत की ही नहीं विश्व की, भारत की तो खैर सबसे बड़ी नदी है ही, बल्कि विश्व की भी बड़ी नदियों में से एक है। ये जो कैलाश रेंज, माउंटेन रेंज है, कैलाश रेंज जो कि हिमालय पर्वत, हिमालय पर्वत श्रृंखला या हिमालयन माउंटेन रेंज का पार्ट है, उसमें चेमायुंगदुंग ग्लेशियर से ओरिजिन करती है, जो कि मानसरोवर लेक जो है उससे लगभग 100 किलोमीटर दूर सिचुएटेड है। आप इस फोटो में देख सकते हैं, ये कैलाश रेंज है, ये आपकी जो मानसरोवर लेक, तो यहाँ से Brahmaputra river का ओरिजिन होता है। अगर हम मैप में देखें तो मैप में देख सकते हैं, ये यहाँ पर आपका कैलाश पर्वत और मानसरोवर लेक है, और यहाँ से ये जो तिब्बत ऑटोनोमस रीजन है चाइना का, या तिब्बत स्वायत्त शासी क्षेत्र है चीन का, वहाँ से ये फ्लो करती हुई और अरुणाचल प्रदेश, यहाँ से अरुणाचल प्रदेश से भारत में प्रवेश करती है, फिर आसाम से बहती हुई ये यहाँ से बांग्लादेश में एंटर करती है, फिर जो इधर पद्मा नदी से मर्ज करने के बाद ये मेघना, मेघना हो जाती है, मेघना के बाद में बे ऑफ बंगाल में ड्रेन करती है। कुल लंबाई लगभग 2900 किलोमीटर, मीन्स 2900 किलोमीटर्स, जो कि हिमालय जो वहाँ से अपने सोर्स से आती है, बाद में गंगेज से कन्फ्लुएंस करती है और बे ऑफ बंगाल में अपना वाटर ड्रेन करती है। अपने टोटल कोर्स यानी 2900 किलोमीटर, 2900 किलोमीटर का जो कोर्स है इस रिवर का, जो बहाव क्षेत्र है, उसमें ये Tibet autonomous region of China, Indian जो स्टेट्स हैं अरुणाचल प्रदेश एंड आसाम एंड बांग्लादेश से होती हुई फ्लो करती हैं। इसकी जो मैक्सिमम लेंथ है उसमें अधिकांश पार्ट इसका वाटरवे के रूप में, इनलैंड वाटरवे के रूप में यूज होता है, और ये टर्बुलेंट रिवर के रूप में भी इमर्ज करती है जब भारत में आती है। भारत में सेंट्रल हिमालयाज में है, नामचा बरवा माउंटेन है, वहाँ पर ये एक डीप गोर्ज बनाती है, काफ़ी गहरा गोर्ज यहाँ पर ये बनाती है। गोर्ज क्या होता है? Gorge is a deep channel that is formed by a river as a result of the earth's crust erosion over millions of years through water action. बहते हुए पानी की वजह से जो क्रस्ट है, अर्थ की क्रस्ट है, उसमें इरोजन करता है, वाटर इरोड करता है और काफ़ी डीप जो है वो चैनल बना देता है, जिसे गोर्ज कहा जाता है। Brahmaputra is one of the longest rivers of the world. This river which is known by different uh, names. इसके नेम्स अलग-अलग हैं। In Tibet it is known as Tsangpo, एंड बांग्लादेश में ये है जमुना के रूप में और भारत में ब्रह्मपुत्र के रूप में जानी जाती है। इसका भारत में जो टोटल लेंथ है the total length in India वो 725 किलोमीटर्स है। इसकी जो मेजर ट्रिब्यूटरीज हैं उनमें तीस्ता, मानस, लोहित, सुबनसिरी, कामेंग, भारेली, धनश्री, चंपामती, सरलभंगा एंड संकोश हैं जो कि हिल्स में हैं। उसके अलावा जो प्लेट्यूज से हैं साउथ में वो है बूरी दिहांग, ददिसांग, दिखू एंड कोपिली। तो ये सारी इसकी ट्रिब्यूटरीज हुई। मैक्सिमम डिस्चार्ज इसमें वाटर का होता है क्योंकि काफ़ी हैवी रिवर्स हैं और सब माउंटेनियस रीजन से हैं तो उनमें वाटर बहुत है और वो सब इसमें करती है। तो इसकी वजह से जो है इसमें रिवर फ्लो, जो वाटर फ्लो होता है वो काफ़ी हैवी होता है, जिसकी वजह से सीवियर फ्लड्स आसाम और बांग्लादेश में एवरी ईयर आते हैं। Brahmaputra river जो है धुबरी नामक स्थान, it's a place in India, जहाँ से ये बांग्लादेश में एंटर कर जाती है और फिर साउथवर्ड फ्लो करती है। बांग्लादेश में इसमें तिस्ता रिवर ज्वाइन करती है राइट बैंक से और वहाँ के बाद इसका नाम हो जाता है जमुना। फाइनली ये जो है पद्मा रिवर, जो कि ganga river का नाम है, भारत में जो ganga river थी वो जो बांग्लादेश में आती है तो पद्मा हो जाती है और पद्मा रिवर जो है यहाँ बांग्लादेश में इसके साथ मर्ज करती है जमुना के साथ, और मर्ज करने के बाद मेघना के रूप में ये होती हुई बे ऑफ बंगाल में ड्रेन कर जाती है। ब्रह्मपुत्रा जो है वो वेल नोन है किसके लिए? फ्लड्स के लिए, चैनल शिफ्टिंग और बैंक इरोजन। मीन्स काफ़ी हैवी फ्लो होने की वजह से चैनल चेंज करती है, अपना कोर्स चेंज करती है, बैंक इरोड होते हैं, इसके बैंक से इरोड हो जाते हैं, तो ये इसके लिए एक काफ़ी फेमस है इसके लिए। Brahmaputra river is also known as the red river of India. इसे भारत की रेड रिवर भी कहा जाता है बिकॉज आसाम में जो है इसमें रेड सॉइल जो के सस्पेंशन वो है इसमें सस्पेंड होते हैं, वो इसमें मिक्स हो जाते हैं, जिसकी वजह से इसका कलर रेड होता है। Majuli, Majuli is the largest river river island, riverine island in the world. Majuli जो नदी द्वीप है वो विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माना जाता है और वो आसाम में सिचुएटेड है। आसाम जो भारत का एक नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में स्टेट है। माजुली शब्द का वैसे शाब्दिक अर्थ जो होता है साथियों वो होता है land in the midst of two rivers, यानी दो नदियों के मध्य का स्थान माजुली कहलाता है। तो ये Brahmaputra river जो कि इस, इस माजुली आइलैंड के साउथ से फ्लो करती है और जो खेर खूटिया जूटी और सबनसिरी रिवर जो है वो इसके नॉर्थ से फ्लो करती है। तो यहाँ एक ही रिवर आइलैंड बनता है, आप ये इमेज देख सकते हैं, ये माजुली आइलैंड का है। दूसरा जो पिक्चर है वो वहाँ माजुली आइलैंड पे जो सनसेट व्यू है, काफ़ी स्पेक्टेकुलर व्यू है, ब्यूटीफुल व्यू आप देख सकते हैं।
Brahmaputra river की एक और जो खास बात है वो है फेरीज और बोट्स जो हैं बम्बू और लेदर की बनी हुई, जो कि 3658 मीटर की जो अबव मीन सी लेवल है उसके ऊपर वहाँ चलाई जाती है तिब्बतन पार्ट जो है तिब्बत में स्पेशली। तो वो भी एक बहुत ब्यूटीफुल जो कैरेक्टरिस्टिक है इसकी Brahmaputra river की। और ये वाला जो वाटरवे है वो लगभग से 670 किलोमीटर मीन 670 किलोमीटर्स का है। माउंटेनियस रीजन में जो डीप वैलीज और ये इन इरोजन की वजह से सेंचुरीज से जो इरोजन होता आया उसकी वजह से हिमालय जो है वो कई पार्ट्स में डिवाइड हो गया है और वो जो डिवीजन है वो रिवर टू रिवर उसके नेम दिए गए हैं, उनका नॉमिनेशन किया गया है, नॉमिनक्लेचर किया गया है, तो वो इस, इस, इस प्रकार से हैं। इंडस रिवर से लेकर सतलुज रिवर के जो बीच का हिमालय है उसे पंजाब हिमालय कहा जाता है। सतलुज रिवर से लेकर के काली रिवर तक का जो पार्ट है उसे कुमायूं हिमालय कहा जाता है। काली रिवर से लेकर के तीस्ता रिवर तक का जो हिमालयन रेंज है वो नेपाल हिमालय के नाम से जानी जाती है। और तीस्ता रिवर से लेकर Brahmaputra river तक का जो पार्ट है उसे आसाम हिमालय के नाम से जानते हैं। ये सब इरोजन की वजह से ऐसा हुआ। प्लांट और एनिमल लाइफ जो Brahmaputra river basin है उसमें कैसा है, तो वेजिटेशन कवर जो यहाँ है वो लैंड फॉर्म्स पर डिपेंड करता है। माउंटेन्स में अलग टाइप की वेजिटेशन है और प्लेन्स में अलग टाइप की है। गंगा और ब्रह्मपुत्र जो प्लेन है उसमें ट्रॉपिकल डेसिडियस ट्रीज पाए जाते हैं स्पेशली, और उनमें जो फेमस है या जो कॉमन है वो है टीक, साल एंड पीपल। इसके अलावा थिक बैम्बू ग्रोव्स भी जो है यहाँ पर कॉमनली देखने को मिल सकती है, मिलती है ब्रह्मपुत्र प्लेन में। डेल्टा रीजन जो है वो स्पेशली मैंगो, मैंग्रोव नामक ट्रीज के फॉरेस्ट जो है उनसे कवर्ड है। इसके अलावा वाइल्ड लाइफ की बात करें तो इस रिवर बेसिन में काफ़ी वैरायटी है और इनमें से elephants, tigers, monkeys and deer ये कॉमनली फाउंड जो हैं, commonly they are found in this region. इसके अलावा जो काजीरंगा सेंचुरी है वहाँ पर वन हॉर्न राइनोसेरस पाया जाता है जो कि इस रीजन की स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक है या स्पेशल एनिमल है यहाँ का। इसके अलावा डेल्टा रीजन में बंगाल टाइगर, एलिगेटर और क्रोकोडाइल्स भी पाए जाते हैं। एक्वेटिक लाइफ की बात करें इस रीजन में तो रोहू, कटला और हिल्सा जो हैं वो यहाँ की कॉमनली फाउंड फिश हैं जो कि यहाँ के लोगों के लिए फूड भी अवेलेबल करती हैं या फूड बनती हैं, यहाँ के लोगों का कॉमन फूड है। सो, फ्रेंड्स, uh, मैं सोचता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी फ्रूटफुल रहेगा। uh, पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you very much.